Hi guys, welcome to my channel beauty and fashion guide. मैं हूं मौसमी और मैं आज आपके साथ Patanjali Beauty Cream के बारे में बात करने वाली हूं। सो समर का सीज़न हो या विंटर का, एक अच्छा सा beauty cream use करना ज़रूरी होता है जो हमारे स्किन से दाग धब्बों को दूर रख के हमारे स्किन को ब्राइटर और ग्लोइंग बनाने में हमारी मदद कर सके। इसीलिए मैं आज आपके साथ Patanjali beauty cream शेयर करने वाली हूँ और बताने वाली हूँ कि अपने स्किन को ग्लोइंग और ब्राइटनिंग बनाने के लिए आप इस beauty cream को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और क्योंकि ये beauty cream dermatologically टेस्टेड है और पैराबेन फ्री है, इसलिए इसमें कोई भी साइड इफेक्ट्स वगैरह नहीं है और इसको लड़का लड़की दोनों ही ईजिली यूज़ कर सकते हैं। तो फिर चलिए बिना रुकर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और इस तरफ जो लाल कलर की सब्सक्राइब बटन है उसे भी प्रेस कर देना। सो आप लोगों तो पता ही है कि मैं ऐसे ही किसी प्रोडक्ट को आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती, पहले मैं उसे खुद यूज़ करती हूँ, उसके बाद उसको आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। सो मैं आज आपके साथ जिस प्रोडक्ट को शेयर करने वाली हूँ वो है ये Patanjali Beauty Cream. आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो फिर चलिए पहले बात कर लेते हैं इसके प्राइस, क्वांटिटी और पैकेजिंग के बारे में और इस beauty cream को यूज़ करने का क्या-क्या फ़ायदा है उसके बारे में। सो, इस beauty cream का जो प्राइस है वो है सेवेंटी रुपीज़, वो यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं सेवेंटी रुपीज़। और मैंने इसको सेवेंटी रुपीज़ में ही परचेज़ किया है और मैंने इसको patanjali के स्टोर से परचेज़ किया है। आप लोग चाहे तो इसको patanjali के किसी भी स्टोर से भी परचेज़ कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन भी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना। और इसका जो क्वांटिटी है वो है फिफ्टी ग्राम, वो यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं फिफ्टी ग्राम। और इस beauty cream का जो पूरा नाम है वो है Patanjali Beauty Cream, वो यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं Patanjali beauty cream for natural beauty and glowing of skin, जो यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं नेचुरल ग्लोइंग स्किन। और यहाँ पर दोनों चीज़ का पिक्चर दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है इसका पिक्चर दिया हुआ है यहाँ पर। इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है इस beauty cream का वो है हल्दी, जिसका पिक्चर यहाँ पर दिया हुआ है। और आप लोग सोच रहे होंगे कि ये क्या है, ये है हल्दी का फ्लावर, यानी हल्दी के ट्री का जो फूल होता है वो। हल्दी के जो फूल होते हैं वो भी हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और हल्दी तो पता ही है कि हमारे पैर से सर तक बहुत अच्छा होता है, क्योंकि हल्दी में बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे स्किन के पीएच लेवल को मेंटेन करता है, हमारे स्किन से पिंपल को दूर रखता है। पिंपल की वजह से हमारे स्किन पर जो दाग धब्बे आ जाते हैं उनको भी हमारे स्किन से रिमूव करता है और हमारे स्किन को फेयर बनाने में, ग्लोइंग बनाने में, ब्राइटर बनाने में हमारी मदद करते हैं। उसी तरह हल्दी के जो फूल होते हैं उसमें भी बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट।
होता है जो हमारे स्किन को पीएच लेवल को मेंटेन करता है और हमारे स्किन को ब्राइटर और ग्लोइंग एंड फेयर बनाने में हमारी मदद करता है। इसीलिए ये जो beauty cream है ये हमारे स्किन को ग्लोइंग और ब्राइटनिंग बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आप लोग चाहे तो इसको एक बार ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना। अब बात कर लेते हैं इसके पैकेजिंग के बारे में। सो इसका जो आउटर पैकेजिंग है वो आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कार्डबोर्ड पर है और इसका जो अंदर वाला पार्ट है वो कुछ इस तरीके से है। इसका जो अंदर वाला पार्ट है वो कुछ इस तरीके से एक ट्यूब फॉर्म में है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर इसका जो ढक्कन दिया हुआ है उसको इस तरीके से ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ से हमारा जो beauty cream है वो निकलेगा बेसिकली। और इसको निकाल के यूज़ करने के बाद ये जो ढक्कन है उसको इस तरीके से बंद कर देना है ताकि हमारा जो beauty cream है वो बेफालतू में वेस्ट ना हो। सो आप लोग देख सकते हैं कि मैंने इस beauty cream को बहुत ज़्यादा यूज़ किया है, मैं अपने डेली लाइफ पर इसको यूज़ करती हूँ। ये इतना सारा ख़त्म हो गया है क्योंकि ये जो beauty cream है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है हल्दी एंड हल्दी के फूल, जो हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और हमारे स्किन को फेयर बनाने में, ब्राइटर बनाने में हमारी मदद करते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं इसके फ्रेगरेंस एंड टेक्सचर के बारे में। सो, इस क्रीम का जो टेक्सचर है वो है कुछ इस तरीके से। सो, इसका जो टेक्सचर है वो आप लोग देख सकते हैं, एकदम ही क्रीमी टेक्सचर है और इसका जो कलर है वो थोड़ा सा वाइटिश कलर में है, कुछ इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। ये एकदम क्रीमी है। जब इसको हम अपने स्किन पर अप्लाई करेंगे तो ये तुरंत ही हमारे स्किन पर मेल्ट हो जाएगा और ये चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग देख सकते हैं ये हमारे स्किन को चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं बनाता। जब हम इसको अपनी स्किन पर अप्लाई करेंगे तो ये तुरंत ही हमारे स्किन पर मेल्ट हो जाता है और इसका जो वर्क है वो भी दिखाना चालू कर देता है। सो, इसका जो फ्रेगरेंस है सो, इसका जो फ्रेगरेंस है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, एकदम ही लाइट एंड माइल्ड, थोड़ा सा फ्लावर काइंड का फ्रेगरेंस है। मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है इसका फ्रेगरेंस, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आप लोग चाहे तो इसका जो फ्रेगरेंस है इसकी वजह से इसको एक बार ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। और इसका जो कलर है वो भी कुछ वाइटिश कलर में है, आप लोग देख सकते हैं। और इसको अपने स्किन पर अप्लाई करने के बाद ये मेरे हाथों पर तुरंत ही एब्जॉर्ब हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। इसी तरीके से जब इसको हम अपने स्किन पर अप्लाई करेंगे तो ये तुरंत ही हमारे स्किन पर एब्जॉर्ब हो जाता है। सो, अब चलिए बात कर लेते हैं इस beauty cream को यूज़ करने का फ़ायदा क्या-क्या है उसके बारे में। सो, एक beauty cream use करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि धूल पसीना हमारे स्किन पर बैठने की वजह से और पिंपल्स आ जाने की वजह से हमारे स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है, हमारे स्किन पर ब्लैक तरह के धब्बे आ जाते हैं। सो, एक अच्छा सा beauty cream use करने से हमारे स्किन के जो काले धब्बे होते हैं वो भी चले जाते हैं और हमारा स्किन जो है वो भी बहुत ज़्यादा ग्लोइंग होने लगता है। इसीलिए आप लोग चाहे तो इस beauty cream को ज़रूर यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये जो beauty cream है इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है हल्दी एंड हल्दी के फ्लावर। और हल्दी और हल्दी के फ्लावर में बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे स्किन को, हमारे स्किन के पीएच लेवल को मेंटेन करता है, हमारे स्किन से पिंपल को दूर रखता है। पिंपल के आ जाने से हमारे स्किन पर जो ब्लैक तरह के काले धब्बे आ जाते हैं उनको दूर रखता है। जो हमारा स्किन जो डल हो जाता है उसको हमारे स्किन से डलनेस को रिमूव करता है और हमारे स्किन को ग्लोइंग और ब्राइटर बनाने में हमारी मदद करता है, जो एक बहुत अच्छी वाली बात है। और इसको यूज़ करने के बाद एक हल्का सा फ्रेगरेंस भी हमारे स्किन के ऊपर छोड़ के जाता है। अब चलिए देख लेते हैं इस beauty cream को यूज़ कैसे करना है। सो, इस beauty cream को यूज़ करने से पहले इसका जो ढक्कन है इसको इस तरीके से उतार लेना है। उतार लेने के बाद जो beauty cream है इसको अपने हाथों पर इस तरीके से लेना है और बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, अपने फेस के अकॉर्डिंग ही लेना है। सो, इसको लेने के बाद इसको डैप डैप मोशन पर इस तरीके से हमारे ऑल ओवर फेस पर इसको अप्लाई कर देना है। अपने स्किन पर इस तरीके से फैला देना है, इस तरीके से डॉट डॉट मोशन पे इसको फैला देना है। और फैला देने के बाद जो हमारे फिंगर टिप्स है इसको हल्के हाथों से इस तरीके से हमारे ऑल ओवर फेस पर इसको रब करना है ताकि ये जो beauty cream है ये हमारे ऑल ओवर स्किन पर अच्छी तरीके से बैठ जाए और इसका जो वर्क है वो अच्छी तरीके से हमारे स्किन के ऊपर दिखा सके। और इसको अप्लाई करने के बाद, अप्लाई करने के टाइम आप लोगों को ध्यान में रखना है कि अपने स्किन के ऊपर इसको इस तरीके से ज़ोर ज़ोर से रगड़ना नहीं है, सिर्फ अपने फिंगर टिप्स से इस तरीके से इसको अप्लाई कर देना है हल्के हाथों से। और अप्लाई करने के बाद इस तरीके से ही इसको छोड़ देना है ताकि ये जो beauty cream है वो रात भर हमारे स्किन के ऊपर बैठ सके और इसका जो वर्क है वो अच्छी तरीके से दिखा सके। अब आप सोच रहे होंगे कि इस beauty cream को तो इस तरीके से डैब डैब मोशन पर लगाना है, लेकिन किन किन समय पर हमें इसको अपने फेस पर अप्लाई करना है। सो, मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो beauty cream है इसको आप लोग हफ्ते में सातों दिन ही अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। और इसको आप लोगों को दिन में दो बार अप्लाई करना है, सुबह नहाने के बाद जब हमारा स्किन बहुत ज़्यादा क्लीन होता है और रात को सोने जाने से पहले सोने जाने से पहले अपने फेस को एक अच्छे से फेस वॉश से वॉश करना है। आप लोग चाहे तो Patanjali जो नीम तुलसी फेस वॉश है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, वो मैं आई बटन पे दे दूँगी और डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना। सो फेस वॉश को यूज़ करने के बाद हमें इसको अपने फेस पर अप्लाई करना है और अप्लाई करने के बाद इस तरीके से ही छोड़ देना है ओवरनाइट और सुबह उठकर अपने फेस को एक फेस वॉश से वॉश करना है। आप लोगों को रात पर इसको यूज़ करने के तुरंत बाद ही अपने फेस को वॉश नहीं करना है। अगर हम तुरंत बाद ही फेस को वॉश कर लेंगे तो इसको यूज़ करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए सुबह उठकर इसको वॉश करना है। और ये जो beauty cream है ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है और पैराबेन फ्री है, इसलिए इसमें कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह नहीं है और इसको लड़का लड़की दोनों ही इजीली यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, अगर आप लोग चाहें तो इस Patanjali Beauty Cream को एक बार ज़रूर परचेस करके यूज़ कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना। सो गाइस, अगर आप लोगों को मेरा आज का ये beauty cream वाला वीडियो पसंद आए तो मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और आप लोगों को आज के वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप लोगों को किसी और दूसरे product के लिए जानकारी चाहिए तो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस तरफ जो लाल के सब्सक्राइब बटन है उसे भी प्रेस कर देना और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना ताकि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। मेरे इस वीडियो को देखने के लिए thank you.